नमस्कार दोस्तों, मैं आर्यन विश्वकर्मा और आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है इस प्रोग्राम में। दोस्तों, हम मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री की अगर बात करते हैं तो मैन्युफैक्चरिंग कैपेबिलिटीज़ में चाइना वर्ल्ड में डोमिनेट करता है और वर्ल्ड की मैन्युफैक्चरिंग का करीबन करीबन 32% अकेला चाइना में ही मैन्युफैक्चरिंग होता है। और अगर भारत की अगर बात करते हैं तो भारत में करीबन वर्ल्ड का 2.9% मोटा मोटी अगर देखें या 3% बोल सकते हैं, 3% मैन्युफैक्चरिंग भारत में होती है। अगर दोस्तों हम साइज में अगर कंपैरिजन करते हैं तो भारत रहा यहाँ पे, ठीक है ना, और चाइना जो है 3 गुना बड़ा है भारत से साइज में। चाइना का जो टोटल एरिया जो है ये 9.6 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर के आसपास आता है, ठीक है ना, भारत से लगभग लगभग 3 गुना है साइज में। और जनसंख्या के मामले में अगर बात करें तो एक टाइम पे चाइना नंबर 1 था, अब भारत नंबर 1 है, हल्का से ज़्यादा ही है। ब्रॉडली हम बोल सकते हैं दोनों की जनसंख्या जो 1.4 बिलियन के आसपास की है, तो जनसंख्या लगभग बराबर है। लेकिन चाइना साइज में यानी कि एरिया में लगभग 3 गुना बड़ा है भारत के, और मैन्युफैक्चरिंग कैपेबिलिटी में 10 गुना बड़ा है भारत से। तो ये भी हमारी उत्सुकता बनती है कि चाइना जो मैन्युफैक्चरिंग में डोमिनेट करता है, इसके टॉप मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज कौन-कौन सी है, कौन-कौन सी इंडस्ट्री में ये वर्ल्ड को डोमिनेट करता है, ठीक है ना, ये भी जानना चाहिए हमें। तो इस प्रोग्राम में हम इसी पर चर्चा करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि टॉप इंडस्ट्रीज चाइना की कौन-कौन सी है। तो दोस्तों, पहली जो इंडस्ट्री है वो है इलेक्ट्रॉनिक्स एंड technology. तो इलेक्ट्रॉनिक्स और technology आज के टाइम में सबको इन्फ्लुएंस करता है। शायद ही ऐसा कोई इंसान होगा जो कि स्मार्टफोन इस्तेमाल ना करता हो। सबके हाथ में आजकल स्मार्टफोन है। लेकिन अगर इसके अलावा बात करते हैं इलेक्ट्रॉनिक्स की और technology की, तो चाइना में कुछ बड़े नाम है, हुआई है, जियोमी है, लेनोवो है, और इनका दबदबा बना हुआ है स्मार्टफोन, कंप्यूटर्स, सेमीकंडक्टर्स, टेलीकम्युनिकेशंस और बाकी कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक्स में। तो इस प्रोडक्ट में चाइना जो है वर्ल्ड को डोमिनेट करता है, वर्ल्ड का लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है इलेक्ट्रॉनिक्स प्रोडक्ट में। और अभी आपको मालूम हुआ कि कुछ साल पहले तक भारत में भी सेमीकंडक्टर चिप का इशू हुआ था, जिसके वजह से इंडिया में काफी सारी कंपनियां अपना प्रोडक्शन उन्होंने बंद कर दिया था, स्पेशली अगर बात करें तो ऑटोमोटिव इंडस्ट्री की। और इसी को नजर में रखते हुए, प्लस अभी जो जियोपॉलिटिकल जो एनवायरनमेंट है, इसमें जो कॉन्फ्लिक्ट वगैरह चल रहा है, इसको नजर में रखते हुए भारत सरकार ने भी सेमीकंडक्टर और उससे जुड़े हुए इंडस्ट्री को भारत में बढ़ावा देने के लिए काफी सारे इनिशिएटिव शुरू किए हैं। तो दोस्तों, अगर इस इंडस्ट्री में हम ग्लोबल रैंकिंग की बात करें तो चाइना जो है फर्स्ट पोजीशन होल्ड करता है, सेकंड पोजीशन में आता है साउथ कोरिया और थर्ड पोजीशन में आता है यूएसए। तो टॉप 3 में भारत कहीं पर भी नहीं आता है अगर इलेक्ट्रॉनिक्स और technology की बात करें तो। दूसरा जो इंडस्ट्री है दोस्तों, काफी बड़ा इंडस्ट्री है, मशीनरी एंड इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरिंग। तो दोस्तों, मशीनरी का इस्तेमाल इंडस्ट्री में मैन्युफैक्चरिंग करने के लिए होता है और बाकी जो बड़े-बड़े इक्विपमेंट होते हैं जैसे कि माइनिंग हो गया है या अर्थ मूविंग इक्विपमेंट होते हैं, रोड या इंफ्रास्ट्रक्चर को बिल्डिंग करने के लिए जरूरत पड़ते हैं, ठीक है ना। तो अगर आपकी ये इंडस्ट्री अगर स्ट्रांग होगी तो ये फर्दर आपके दूसरे इंडस्ट्री को सपोर्ट करती है। तो इसमें अगर चाइना की अगर बात करें तो कुछ बड़े नाम हैं, सानी, एक्ससीएमजी, जूमलियन, और इस इंडस्ट्री में हेवी मशीनरी, बाकी इंडस्ट्रियल इक्विपमेंट, कंस्ट्रक्शन मशीन्स और माइनिंग इक्विपमेंट्स आते हैं। तो इनका दबदबा बना हुआ है इस इंडस्ट्री में भी। अगर ग्लोबल पोजीशन की अगर बात करें दोस्तों तो फर्स्ट जर्मनी आता है, क्योंकि जर्मन कंपनियां इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरिंग, मशीन मैन्युफैक्चरिंग में लीड करती है और इनकी कंपनियां और इनके प्रोडक्ट अभी भी चाइना से कंपैरेटिवली काफी बेटर माने जाते हैं। लेकिन चाइना का एज ये बनता है कि उसका वॉल्यूम काफी हाई रहता है, कॉस्ट कंपैरेटिवली अगर देखें तो जर्मनी से काफी कम रहता है चाइना का। तो कॉस्ट में कमी, fast production, volume high, easily available हो जाता है, इसलिए काफी सारे मार्केट में चाइनीज मशीनरी को प्रेफर किया जाता है। लेकिन जर्मनी अभी भी इसमें नंबर वन पे बना हुआ और यूएस जो है यहां पर थर्ड पोजीशन होल्ड करता है। चाइना की अगर मशीनरी इंडस्ट्री की बात करें तो हाईली डेवलप्ड है और ये अपने domestic demand plus export market के लिए भी ये काम करती है। तो डोमेस्टिक में जो उनका इंफ्रास्ट्रक्चर जो ग्रोथ होता है उसके लिए खुद की मशीनें घर पर अवेलेबल हैं, प्लस ग्लोबली एक्सपोर्ट भी करते हैं। थर्ड इंडस्ट्री दोस्तों काफी इंपॉर्टेंट इंडस्ट्री है ऑटोमोटिव इंडस्ट्री। तो ऑटोमोटिव इंडस्ट्री में अगर दोस्तों अगर बात करते हैं तो कार्स हो गए, इलेक्ट्रिकल व्हीकल्स हो गए, ट्रक हो गए, बाकी ऑटो पार्ट से रिलेवेंट मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री की अगर बात करते हैं तो इसमें कुछ बड़े नाम हो गए। BYD फुल फॉर्म क्या है कमेंट में लिख के बताइए, जीली, सेक और नियो। खैर आपको बता दूं BYD जो है बिल्ड योर ड्रीम्स काफी बड़ा नाम है और आज के टाइम में ये टेस्ला को भी टक्कर दे रहा है और इसके इन्वेस्टर में एक बड़ा नाम वारेन बफेट का भी है। तो दोस्तों फिलहाल में चाइना जो है वर्ल्ड मार्केट में ऑटोमोटिव मैन्युफैक्चरिंग में, कार मैन्युफैक्चरिंग में डोमिनेट करता है। हालांकि उनका खुद का डोमेस्टिक डिमांड भी है, लेकिन वो एक्सपोर्ट भी काफी करते हैं। इसमें अगर ईवी सेगमेंट में अगर बात करें दोस्तों तो BYD जो है काफी जबरदस्त टक्कर दे रहा है टेस्ला को, साथ ही साथ नियो कंपनी जो है ये भी काफी ग्रो कर रही है। अगर ग्लोबल पोजीशन की बात करें दोस्तों तो चाइना नंबर वन पे है यहाँ पे ऑटोमोटिव मार्केट में, यूएसए नंबर टू पे है और जापान थर्ड पोजीशन पे यहां पर आता है, ठीक है ना। यहां पर इंडिया बहुत पीछे में है और अभी हाल ही में देखा गया है कि टॉप टेन ऑटोमोबाइल जो कंपनियां हैं उसमें टेंथ पोजीशन पे टाटा मोटर्स की रिसेंटली एंट्री हुई है, लेकिन उसको अगर टेस्ला से या BYD से कंपैरिजन करें तो अभी बहुत पीछे है। फोर्थ इंडस्ट्री हमारा दोस्तों है स्टील और मेटलर्जी। ये भी काफी इंपॉर्टेंट इंडस्ट्री है। इसमें आ जाता है स्टील, आयरन, एल्यूमिनियम, कॉपर, बाकी रेयर अर्थ के मेटल्स। कुछ अगर बड़े नाम ले लें चाइना के तो चाइना बोउ स्टील्स, एन स्टील्स और चाल्को ग्रुप है। और यहां पर अगर ग्लोबल पोजीशन की अगर बात करें तो चाइना नंबर वन है यहां पे, India नंबर टू पे है। India की अगर कंपनी की अगर बात करें तो टॉप तीन कंपनियां स्टील और मेटलर्जी में आ जाएंगी। टाटा स्टील है, जेएसडब्ल्यू है, इसके अलावा steel authority of India limited है। तो India भी अच्छा पोजीशन यहां पर होल्ड करता है अगर बात करते हैं स्टील की। तो चाइना दोस्तों यहां पर वर्ल्ड का 50 परसेंट, इनफैक्ट 50 परसेंट से ज्यादा स्टील अकेला प्रोड्यूस करता है। और साथ ही साथ स्टील के अलावा एल्यूमिनियम हो गया, रेयर अर्थ मेटल हो गया, इनके प्रोडक्शन जो कि इलेक्ट्रॉनिक्स इंडस्ट्री और ऑटोमोटिव इंडस्ट्री के लिए काफी इंपॉर्टेंट होते हैं। जैसे कि ऑटोमोटिव इंडस्ट्री की बात करते हैं तो ऑटोमोटिव इंडस्ट्री में अगर आप देखेंगे तो बाहर से नजर आने वाले सारे जो पार्ट होते हैं सीट मेटल के पार्ट्स होते हैं और उनके लिए सीट्स जो होते हैं ये काफी इंपॉर्टेंट इनपुट होते हैं। इसके अलावा जो बिलेट्स होते हैं, यानी कि आप चाहे फोर्जिंग कर रहे हो, चाहे आप कास्टिंग कर रहे हो, चाहे शीट मेटल के स्टाम्पिंग कर रहे हो, अगर ऑटोमोटिव की बात करते हैं तो स्टील एक इंपॉर्टेंट इनपुट के रूप में काम करता है, ठीक है ना। तो यहां पर भी चाइना डोमिनेट करता है। फिफ्थ इंडस्ट्री है दोस्तों टेक्सटाइल और अपैरल। तो यहां पर अगर बात करें तो कौन-कौन से प्रोडक्ट हो जाते हैं, क्लॉथिंग हो गए, फैब्रिक्स हो गए, फुटवेयर हो गए और सिंथेटिक फाइबर्स हो गए। तो यहां पर अगर चाइना के कुछ बड़े नाम की अगर बात करें तो सेंजू इंटरनेशनल, एंटा स्पोर्ट्स और लीनिंग आ गए, ठीक है ना। और यहां पर अगर हम लोग बात करते हैं चाइना का पोजीशन की तो वर्ल्ड में यहां पर डोमिनेट करता है, नंबर वन पे है और India यहां पे नंबर टू पोजीशन पे आता है। थर्ड में आता है बांग्लादेश। हालांकि बांग्लादेश में अभी जो पॉलिटिकल टर्मोइल चल रहा है, जैसा लग रहा है कि यहां से थर्ड पोजीशन पे जल्दी ही ये निकल जाएगा, क्योंकि काफी सारे इंडस्ट्री वहां से मूव कर रही है, ठीक है ना, और दूसरे कंट्रीज को एक्सप्लोर कर रही है। काफी बड़ा इन्वेस्टमेंट जो India का बांग्लादेश में था वो भी लगता है मुझे कुछ इंपैक्टेड होने वाला है। आपका क्या कहना है इसके बारे में कमेंट में लिख के हमें बताइए कि क्या बांग्लादेश आने वाले दिनों में थर्ड पोजीशन पे यहां पर रहने वाला है या पोजीशन में कुछ बदलाव आपको नजर आता है, और अगर बांग्लादेश से इंडस्ट्रीज मूव करेंगी तो कहां जाएंगी, इसके बारे में भी आपका क्या इनपुट है। तो दोस्तों चाइना की अगर बात करें तो ग्लोबल लीडर है इसमें टेक्सटाइल्स में और गारमेंट्स में, जिससे कि वो यूरोपियन कंट्रीज को, यूएस को एक्सपोर्ट करता है, साथ ही साथ एशिया में भी काफी सप्लाई करता है। और इसका रीजन है कि उनका काफी अच्छा इंटीग्रेटेड नेटवर्क है, उनको जो रॉ मटेरियल चाहिए लोकली अवेलेबल होता है, सप्लाई चेन काफी स्ट्रांग है। नेक्स्ट जो इंडस्ट्री है दोस्तों ये है फार्मास्यूटिकल्स और बायोटेक्नोलॉजी। और यहां पर जो की प्रोडक्ट की अगर बात करते हैं तो आगे दवाइयां हो गई, है ना, वैक्सीन हो गए, मेडिकल डिवाइसेस हो गए और बाकी जो बायोटेक्नोलॉजी के प्रोडक्ट्स हो जाएंगे। अगर चाइना कंपनी के कुछ बड़े नाम अगर लेते हैं, Sinopharm, China National Pharmaceutical Group और फोसुन फार्मा।
अगर India की बात करें तो India भी यहां पर अच्छा पोजीशन मेंटेन करता है। इसमें अगर देखें तो यूएसए नंबर वन पे आता है, चाइना नंबर टू पे आता है और India नंबर थ्री पे आता है। तो चाइना से हालांकि पीछे है, लेकिन ग्लोबल मार्केट में अगर बात करें तो कुछ प्रोडक्ट्स में India का भी दबदबा बना हुआ है। अगर इंडियन कंपनी की अगर बात करें दोस्तों तो सन फार्मास्यूटिकल्स, सिप्ला हो गया, डॉक्टर रेड्डीज लैबोरेटरी हो गया, ये तीन बड़े नाम हो जाएंगे इंडियन जायंट्स की फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में। तो यूएसए नंबर वन, चाइना नंबर टू और India नंबर थ्री पे यहां पर आता है। तो दोस्तों चाइना की अगर बात करते हैं तो पैंडेमिक के बाद में काफी सफर हुआ था वहां के इंडस्ट्री और उसके बाद में काफी बड़ा बदलाव देखा जा रहा है और काफी ग्रोथ देखा जा रहा है चाइनीज इंडस्ट्री में, जिसमें से कि जेनरिक ड्रग में काफी फोकस है। इसके अलावा वैक्सीन में काफी फोकस उन्होंने बढ़ाया हुआ है। हालांकि India में भी काफी पॉजिटिव ट्रेंड इसमें नजर आता है। नेक्स्ट इंडस्ट्री है दोस्तों रिन्यूएबल एनर्जी और सोलर पावर। तो इसमें प्रोडक्ट जो हो जाएंगे सोलर पैनल हो जाएगा, विंड टर्बाइंस, बैटरीज और इलेक्ट्रिक एनर्जी स्टोरिंग डिवाइसेस। इसमें अगर चाइना के कुछ बड़े नाम अगर ले लेते हैं, CATL हो गया, जिंको सोलर हो गया, ट्रिना सोलर हो गया और गोल्ड विंड। तो दोस्तों आज की तारीख में चाइना जो है वर्ल्ड का लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है सोलर पैनल्स में। किसी जमाने में जर्मनी हुआ करता था, चाइना ने पछाड़ के उसको काफी सस्ता और काफी इनोवेटिव प्रोडक्ट लॉन्च किया हुआ है और मतलब एक तरीके से बात करें तो सबसे बड़ा मैन्युफैक्चरर बना है सोलर पैनल्स का। इसके अलावा विंड टर्बाइंस और बाकी एनर्जी स्टोरिंग technology जो है ये भी चाइना का खास इंडस्ट्री देखा गया है। तो अगर पोजीशन की अगर बात करते दोस्तों, चाइना जो है यहां पर लीड करता है रिन्यूएबल एनर्जी में, यूएसए नंबर टू पे है, जर्मनी नंबर थ्री पे है और टॉप तीन में India यहां पर कहीं पर नहीं आता है। अब इसका दोस्तों बड़ा कारण आता है वहां की जो गवर्नमेंट है, चाइना की जो गवर्नमेंट है, उनकी सब्सिडीज प्लस गवर्नमेंट का पुश प्लस उनका इंटरनल पॉलिसीज, ये सारे कारण हैं जो कि चाइना के रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर को बूस्ट देते हैं। आठवां जो इंडस्ट्री है दोस्तों ये हमारा है पेट्रोकेमिकल और केमिकल्स में। तो इसमें आ गए plastics, fertilisers, chemical fibres, synthetic rubber और पेट्रोकेमिकल प्रोडक्ट्स। तो यहां पर अगर बात करें तो चाइना जो है यहां पर नंबर टू पोजीशन पे आता है, यूएसए यहां पर डोमिनेट करता है और थर्ड में आता है सऊदी अरबिया। सऊदी अरबिया की अगर बात करें दोस्तों तो इसमें दो बड़े नाम आते हैं, एक हो गया साबिक, दूसरा हो गया सऊदी अरामको, ठीक है ना। लेकिन अगर प्रोडक्ट्स की अगर बात करते हैं तो प्रोडक्ट्स में चाइना जो है सऊदी अरेबिया को बीट करता है। काफी सारे इनोवेटिव प्रोडक्ट्स, अलग-अलग प्रोडक्ट्स जो कि ग्लोबल मार्केट को वो सेल करता है। अगर यूएस की बात करें दोस्तों तो यूएस में काफी बड़े रिफाइनरीज हैं और केमिकल प्लांट्स हैं। स्पेशली अगर बात करें लुसियाना और टेक्सास में जो प्रेजेंस है वो काफी बड़ा बूस्ट देते हैं यूएसए को पेट्रोकेमिकल इंडस्ट्री में डोमिनेट करने के लिए और चाइना को सेकंड पोजीशन पर ढकेलते हैं, ठीक है ना। चाइना की अगर बात करें तो चाइना का पेट्रोकेमिकल इंडस्ट्री जो है काफी बड़ा पिलर है उनके जीडीपी में, और वजह है उनका लोकल अपना इंटरनल डिमांड प्लस उनका एक्सपोर्ट। नेक्स्ट जो इंडस्ट्री है दोस्तों, नाइन्थ इंडस्ट्री हमारा ले लेते हैं हम इसको, शिप बिल्डिंग। और शिप बिल्डिंग में commercial ship, container vessels, tankers और नावल शिप्स आ जाते हैं। तो अगर कुछ प्रमुख मैन्युफैक्चरर की अगर बात करें चाइना की, तो China State Ship Building Corporation, CSSC और कॉस्को शिपयार्ड ग्रुप, ये दो बड़े नाम हैं। चाइना वर्ल्ड का लार्जेस्ट शिप बिल्डर है इन टर्म्स ऑफ टनेज, जिसमें कि कमर्शियल कार्गो शिप्स और हाईटेक नेवल वेसल्स वो मैन्युफैक्चर करता है। तो दोस्तों यहां पर अगर हम लोग ग्लोबल प्रेजेंस की अगर बात करते हैं तो साउथ कोरिया बीट करता है चाइना को यहां पे, ठीक है ना। चाइना को सेकंड पोजीशन पर ढकेलता है और जापान जो है थर्ड पोजीशन पे यहां पे है। नेक्स्ट जो इंडस्ट्री हमारा दोस्तों ये है एरोस्पेस और एविएशन। तो दोस्तों अगर एरोस्पेस और एविएशन की बात करते हैं तो चाइना तो खैर यहां पर टॉप थ्री में नहीं आता है। फर्स्ट आता है USA, of course USA lead करता है एरोस्पेस इंडस्ट्री में और डोमिनेट करता है ग्लोबल सेल में भी। सेकंड पोजीशन पे फ्रांस आता है, थर्ड पोजीशन पे जर्मनी आता है। तो यहां पर हाई टेक technology लगता है, चाइना यहां पर टॉप तीन में नहीं आता है, लेकिन चाइना इंडस्ट्री काफी फास्ट पेस से कैचअप करने की कोशिश कर रही है। इसमें commercial aircraft corporation of China, COMAC plus AVIC, aviation industry corporation of China जो है ये प्रमुख दावेदार है इंडस्ट्री में मैन्युफैक्चरिंग करने के लिए। अब क्या क्या बनाती है यहाँ पे? कमर्शियल एयरक्राफ्ट हो गया, एरोस्पेस कंपोनेंट हो गया और सैटेलाइट्स। चाइना जो दोस्तों डोमेस्टिकली डेवलप कर रहा है एयरक्राफ्ट कोमाक सी नाइन वन नाइन, और साथ ही साथ चाइनीज गवर्नमेंट जो है हेवीली एक्सपेंडिचर कर रही है सैटेलाइट डेवलपमेंट में और कोशिश कर रही है कि इसमें टॉप तीन में एंट्री ले। इसमें अगर दोस्तों हम भारत की अगर बात करें तो भारत अभी बहुत पीछे है। हालांकि कुछ पॉजिटिव न्यूज सुनने के लिए मिला है। हमारे जो सिविल एविएशन मिनिस्टर हैं राम मोहन नायडू, इन्होंने अभी हाल ही में फोर्थ ऑफ सितंबर 2024 में उन्होंने ऐलान किया है कि government plans to have a special purpose vehicle to prepare road map, push development and manufacturing of commercial aircraft. तो कमर्शियल एयरक्राफ्ट को भारत में हम बनाने की कोशिश करेंगे, ये सिविल एविएशन मिनिस्टर नायडू का कहना है। क्योंकि भारत सरकार का मानना है कि भारत जो है एक बहुत बड़ा कंज्यूमर है, हम बाहर से एयरक्राफ्ट खरीदते हैं और चूंकि हम इतने बड़े खरीदार हैं तो हमारा हक बनता है कि कंपनियां जो हैं भारत में ही उसे मैन्युफैक्चरिंग करें, फैसिलिटी हम प्रोवाइड करेंगे। खैर अभी आने वाला टाइम में देखने की जरूरत है कि किस तरीके से ये मार्केट इंडिया में डेवलप करता है। नेक्स्ट इंडस्ट्री है दोस्तों फूड एंड बेवरेज की। तो दोस्तों किसी भी देश की तरक्की के लिए उनका जो फूड इंडस्ट्री रहता है, बेवरेज इंडस्ट्री रहता है और फूड प्रोसेसिंग जो रहता है काफी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो processed food, beverages, dairy, grains, meat processing, ये काफी इंपॉर्टेंट प्रोडक्ट हो जाते हैं इस इंडस्ट्री के लिए। तो चाइना की अगर बात करें दोस्तों तो Yili group, China Mengniu dairy, COFCO, Oils and food stuffs corporation एक कुछ मेजर ऑर्गेनाइजेशन हो जाते हैं चाइना के, जो कि लीड करते हैं फूड एंड बेवरेज इंडस्ट्री में। अगर ग्लोबल प्रेजेंस की बात करें दोस्तों तो यहां पर यूएसए नंबर वन पे है, चाइना नंबर टू पे आता है और ब्राजील जो है यहां पर नंबर थ्री पे आता है। तो नए कंट्री की एंट्री है, ब्राजील पहली बार है ना, लेकिन चाइना नंबर टू पे है। अब चाइना की इतनी बड़ी जनसंख्या है 1.4 बिलियन की, हालांकि भारत की भी उतनी ही जनसंख्या है, लेकिन भारत में इंडस्ट्री अभी बहुत पिछड़ रहा है। चाइना जो है सिर्फ अपना इंटरनल कंजम्पशन ही नहीं, साथ ही साथ एक्सपोर्ट में भी काफी बिलीव करता है और काफी सारे कंट्रीज को, स्पेशली अगर देखें तो गल्फ कंट्रीज को यूरोप में और यूएस में एक्सपोर्ट करता है। और एक्सपोर्ट की अगर बात करें तो मेनली जो प्रोडक्ट्स आते हैं वो आते हैं प्रोसेस्ड फूड्स, डेयरी और एग्रीकल्चरल प्रोडक्ट्स। और दोस्तों हम फाइनली बात करते हैं फर्नीचर और होम अप्लायंसेस की। तो होम अप्लायंसेस की बात करें तो दोस्तों एक बड़ा नाम निकल के आता है Haier, Midea, Gree, Red Star, Macalline, ये कुछ बड़े नाम हैं चाइना के, ठीक है ना। और इसमें प्रोडक्ट आ जाएंगे furniture, kitchen appliances, air conditioner, refrigerators वगैरह वगैरह। तो इसमें अगर बात करें ग्लोबल पोजीशन की तो चाइना यहां पर नंबर वन पोजीशन पे आता है, यूएसए नंबर टू पे है और इटली नंबर तीन पे है। इटली का प्रेजेंस जो है फर्नीचर में ज्यादा है, होम अप्लायंसेज में कम है। तो दोस्तों चाइना की अगर बात करें तो ग्लोबल लीडर है फर्नीचर और होम अप्लायंसेज में, इनके मैन्युफैक्चरिंग करने में। और जैसे कि हमने बताया हायर हो गया, मीडिया हो गया, कुछ बड़े नाम है जो कि इंटरनेशनली अपना अच्छा प्रेजेंस बना चुके हैं। तो दोस्तों हमने इस मॉड्यूल में टोटल 12 इंडस्ट्री के बारे में बात किया, electronics, technology, machinery, equipment, automotive, steel, textile, pharmaceutical, renewable energy, petrochemical, ship building, aerospace, food and beverages और फर्नीचर। तो इन 12 इंडस्ट्री में दोस्तों अगर चाइना की बात करते हैं तो टोटल 6 इंडस्ट्री में चाइना जो है नंबर वन पे आता है, ठीक है ना। और 5 इंडस्ट्री में चाइना नंबर टू पे है, तो 6 5 11 हो गया। और एक ही इंडस्ट्री में टॉप 3 में नहीं आता है। कौन सी इंडस्ट्री हो गई? वो हो गया एरोस्पेस। तो एरोस्पेस में चाइना टॉप 3 में नहीं आता है। टॉप 3 में यूएसए, फ्रांस और जर्मनी है, जबकि 6 इंडस्ट्री में चाइना जो है टॉप पोजीशन पे है और 5 इंडस्ट्री में जो चाइना जो है ये सेकंड पोजीशन पे आता है। अगर इंडिया की बात करें दोस्तों तो इंडिया 2 इंडस्ट्री में टॉप 2 में आता है और एक इंडस्ट्री में टॉप 3 में आता है। कौन सी इंडस्ट्री है? तो स्टील और टेक्सटाइल में इंडिया सेकंड पोजीशन पे आता है और फार्मास्यूटिकल में इंडिया जो है थर्ड पोजीशन पे आता है। बाकी इंडस्ट्री में इंडिया टॉप 3 में नहीं है, ठीक है ना। तो दोस्तों ये रहा एक वीडियो आपके लिए, आशा करता हूं इससे आपको कुछ सीखने के लिए मिला होगा और आपको कुछ इंडस्ट्रियल पर्सपेक्टिव पता चला होगा, इंडिया कहाँ ठहर रहा है चाइना के कंपैरिजन में और चाइना जो है कहाँ कहाँ डोमिनेट कर रहा है, किस किस इंडस्ट्री में डोमिनेट कर रहा है और ओवरऑल में ग्लोबल प्रेजेंस क्या है। तो दोस्तों वीडियो अगर अच्छा लगा, कुछ सीखने के लिए मिला, कुछ जानने के लिए मिला, वीडियो को लाइक कर लें, अपने दोस्तों के साथ में, कलीग के साथ में जरूर शेयर करें और चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारे ऑनलाइन कोर्सेज के लिए courses dot quality hub India dot com को विजिट करना ना भूलें और Quality Hub India के ऐप को गूगल के प्ले स्टोर से या एप्पल के स्टोर से डाउनलोड करें। जय हिंद।